Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो जैसे कि आप लोग थंबनेल में देख चुके होंगे, आज का वीडियो होने वाला है Q and A video. तो questions एंड आंसर्स, मतलब मैंने जब प्रीवियस जो भी मैंने वीडियोस अपलोड किया था related to the recruitment of office executive and jot cum T A, तो मुझे बहुत सारा questions पूछा जा रहा था, पूछा जा रहा है अभी भी इन द कमेंट सेक्शन. तो अनफॉर्चुनेटली मैं हर एक को इंडिविजुअली मैं रिप्लाई नहीं दे पा रहा हूँ, बट जितना मुझसे हो पा रहा है मैं कोशिश कर रहा हूँ कि सबको रिप्लाई मिल जाए। बट मैंने ये देखा कि कुछ कुछ क्वेश्चन बहुत ज़्यादा मात्रा में पूछा जा रहा है, बहुत रिपीटेटिव है, ठीक है। तो मैंने सोचा क्यों ना वो सब क्वेश्चन जो लगभग बहुत लोग पूछ रहा है उसको मैं इसी वीडियो के थ्रू आप लोग को मैं आंसर दे दूँ, सो that आप लोग का जो है डाउट्स क्लियर हो जाए एंड कोई कन्फ्यूजन ना रहे। तो ये पर्टिकुलर वीडियो में मैं छः ऐसे क्वेश्चन को टॉप सिक्स क्वेश्चंस या डाउट्स आप कह सकते हो उसका मैं आंसर देने वाला हूँ। तो एंड तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा एंड, uh, इसके नीचे भी आप कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट फिर से मैं एक Q and A video लाऊंगा पार्ट टू, तो वहाँ पे फिर मैं और छः क्वेश्चन को एड्रेस करूँगा। तो आज का वीडियो को शुरू करते हैं without wasting any further time. Number one, जो एक क्वेश्चन मुझे बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा है वो है कि सीबीटी टेस्ट इस बार होगा कि नहीं। अब पता नहीं इसको लेके बहुत लोगों को कन्फ्यूजन अभी तक क्यों है। देखिए, जो सेकंड नोटिफिकेशन आया है री एग्जामिनेशन के बारे में, उसमें साफ-साफ लिखा गया है कि आपका सीबीटी टेस्ट होगा इंस्टेड ऑफ जो ऑफलाइन टेस्ट होता है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो कि हो चुका है, जिसमें आप लोग क्वालिफाई कर भी चुके होंगे। उसके बाद डायरेक्ट आपका पर्सनल इंटरव्यू होगा। तो बीच में कोई भी सीपीटी टेस्ट जो पहले हुआ करता था, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट, वैसा करके कोई टेस्ट बीच में नहीं होगा। अगर आप क्वालिफाई कर चुके हैं अभी सीबीटी टेस्ट में, तो नेक्स्ट आपका राउंड जो है पर्सनल इंटरव्यू का ही होगा। एंड पर्सनल इंटरव्यू के बाद आपका जो है मेडिकल टेस्ट होगा, उसमें आप अगर फिटनेस में क्वालिफाई कर गए तो सीधा आपको ज्वाइनिंग मिलेगा। तो इसमें कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट बीच में नहीं है, तो इसको लेकर कन्फ्यूज मत होइए एंड, uh, टेंशन मत लीजिए, आप इंटरव्यू का तैयारी कीजिए। सेकेंड क्वेश्चन जो मुझे बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा है वो है कि पर्सनल इंटरव्यू कहाँ पे होगा, कहाँ बुलाया जाएगा। देखिए, पर्सनल इंटरव्यू के लिए जब नोटिफिकेशन निकलेगा या फिर जो, अ, एडमिट कार्ड आप लोग को देना शुरू हो जाएगा, तो 99% चांस है कि जो वेन्यू रहेगा वो कोलकाता में होगा एंड सॉल्ट लेक सेक्टर 5 में ही होगा कहीं पे। मेरा पर्सनली जब इंटरव्यू हुआ था सॉल्ट लेक सेक्टर 5 में ही हुआ था एंड, uh, कोलकाता में ही हुआ था, तो हमेशा वही होता है। तब कोलकाता एक्सपेक्ट कीजिए एंड सॉल्ट लेक ही एक्सपेक्ट कीजिए, वहीं पे आप लोग को बुलाया जाएगा। तो होपफुली ये कन्फ्यूजन भी क्लियर हो चुका है। थर्ड क्वेश्चन जो बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा है वो है कि इंटरव्यू कितना दिन बाद होगा। ये क्वेश्चन सोचना स्वाभाविक है क्योंकि उसी तरीके से आप लोग को प्रिपरेशन करना है। देखिए, एट प्रेजेंट जो सिनेरियो है, आप एस्टिमेट करके चले कि एक महीना से लेकर दो महीना तक इंटरव्यू बुलाया जा सकता है।
ये टेंटेटिव मैं एक आपका आ, बता रहा हूँ कि एस्टिमेट आप ऐसे कर सकते हैं। तो प्रिपरेशन जो है आपको अभी से ही शुरू कर देना है। वन मंथ वन मंथ का टारगेट लेके, अगर टू मंथ बाद भी होता है तो आपको रिवीजन करने का और ज़्यादा मौका मिलेगा। बट आप वन से टू मंथ का टारगेट लेके चलिए। एंड एंड में सब कुछ डिपेंड करता है कि पैंडमिक सिचुएशन कैसा रहेगा। अगर पैंडमिक सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़राब नहीं हुआ, क्योंकि कोलकाता का स्थिति आप लोग को पता ही होगा न्यूज़ चैनल से कि बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है एंड इंटरव्यू कोलकाता में ही होना है, तो अगर कोलकाता का ये स्थिति आगे चल के एक दो महीने में स्टेबलाइज नहीं हुआ तो हो सकता है कि ये जो है एक्सटेंड हो। बट आप अपना तरफ से to be on the safe side one से टू मंथ का टारगेट लेके चलिए एंड प्रिपेयर कीजिए for personal interview. Fourth question जो मुझे बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा है इन कमेंट सेक्शन कि अगर आप बीटेक किए हुए हैं तो बीटेक बहुत लोग कैंडिडेट्स है, बहुत लोग ही है जो लोग इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से एंड OFFICE EXECUTIVE में क्वालिफाई कर चुके हैं, तो वो लोग का परेशानी एंड कन्फ्यूजन मेजर ये है कि उन लोगों को अलग से कंप्यूटर सर्टिफिकेट शो करने की ज़रूरत है कि नहीं है। देखिए, इसका जवाब ये है कि लास्ट दो जो भी recruitment हुआ है, as far as I can remember, 2019 में एक recruitment हुआ था OFFICE EXECUTIVE का 2019 में, एंड दो हज़ार शायद सोलह में एक हुआ था। तो दोनों बैच का जो एम्प्लॉयज़ है उनसे मैंने बात किया एंड उनसे जो मुझे नॉलेज मिला है वो ये है कि प्रीवियस recruitment में जो है बीटेक को कंसिडर किया गया है विदाउट कंप्यूटर सर्टिफिकेट, क्योंकि इस बार भी जो नोटिफिकेशन में है चार नंबर पॉइंट में साफ साफ लिखा गया है कि एनी बैचलर्स डिग्री अगर आप है qualification in any bachelor's degree with one full paper in computer, तो चाहे आप इलेक्ट्रिकल का हो या फिर आप इलेक्ट्रॉनिक्स के हो या फिर आप IT के हो या कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग के हो, मैकेनिकल के हो, तो कंप्यूटर पेपर सबका ही रहता है। तो बीटेक को प्रीवियस recruitment में जो है लिया गया है, कंसिडर किया गया है विदाउट एनी सर्टिफिकेट। तो इस बार आप वो एक्सपेक्ट कर सकते हैं। But at the same time मैं ये भी कहूँगा कि रूल्स कभी भी थोड़ा बहुत चेंज हो सकते हैं। तो अगर आपके पास ऑलरेडी कोई कंप्यूटर सर्टिफिकेट है तो उसको भी जो है अपने साथ रखा कीजिए एंड अपने साथ लेके चलिएगा। नंबर फाइव जो क्वेश्चन मुझे और पूछा जाता है वो ये है, मेडिकल टेस्ट जो होता है उसमें कलर ब्लाइंडनेस का टेस्ट होता है कि नहीं होता है। इसको लेकर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न था, पहले भी मेरा पिछला बहुत सारे वीडियोस में पूछा गया है, मैंने रिप्लाई भी दिया है, फिर भी बहुत सारा और न्यू क्वेरीज आ रहा है। तो फॉर your information ये मैं स्पष्ट रूप से कह देना चाहता हूँ कि जो मेरा प्रीवियस, मतलब प्रीवियस जो एम्प्लॉयज़ रह चुके हैं, मतलब जो है जो प्रीवियस recruitment में सिलेक्शन हो चुका है, उन लोग से जो पता चला है एंड मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस भी है फ्रॉम टेक्निकल बैकग्राउंड कि मेडिकल टेस्ट में आई का टेस्ट जब होता है जो सेक्शन में, जो हॉस्पिटल में, उसमें कलर ब्लाइंडनेस का टेस्ट किया जाता है।
ये एक मिसकॉन्सेप्शन है कि जस्ट because office executive एक नॉन टेक्निकल पोस्ट है, आपका जो है थोड़ा बहुत रिलैक्सेशन किया जाएगा मेडिकल टेस्ट में, ऐसा कोई बात नहीं है। टोटल बॉडी चेकअप किया जाता है एंड जब आँखों का ऑप्टिक का जो डिपार्टमेंट आता है वहाँ पे हर तरीके का टेस्ट होता है इंक्लूडिंग कलर ब्लाइंडनेस टेस्ट, तो वो आप प्रिपेयर रहिए मेंटली, वो होगा। नंबर सिक्स, आज का लास्ट क्वेश्चन जो मैं अभी एड्रेस करने वाला वो ये है कि यूथ कंप्यूटर ट्रेनिंग सेंटर से अगर कोई कंप्यूटर कोर्स किया हुआ है तो उसको मान्यता मिलेगा कि नहीं मिलेगा। इसको लेके तो सबसे ज़्यादा आप कह सकते हैं मुझे क्वेश्चन आया हुआ है एंड इससे ये साफ पता चलता है कि जितना भी हम लोग का क्वालिफाइड किए हुए है या क्वालिफिकेशन से पहले भी जो लोग थे, मैक्सिमम लोगों के पास जो है यूथ कंप्यूटर ट्रेनिंग सेंटर से जो है सर्टिफिकेट लिया हुआ है। अब नोटिफिकेशन से अगर एग्जैक्टली मैच करे तो थोड़ा बहुत ये मैच होता भी नहीं है क्योंकि उसमें वोकेशनल ट्रेनिंग कहा गया है। तो इसके बारे में ये कह दूँ कि मैंने भी अपने एंड से ट्राई किया था इसके बारे में कोई पुख्ता जवाब लेने के लिए फ्रॉम डिपार्टमेंट, बट कोई फिक्स्ड रिप्लाई नहीं मिला है। तो मैं ये भी नहीं कहूँगा कि ये सर्टिफिकेट टोटली आपका रिजेक्ट किया जाएगा, मैं ये भी नहीं कहूँगा कि ये आपका एक्सेप्ट नहीं हो सकता है, क्योंकि मुझे जो परिस्थिति अभी दिख रहा है तो लॉजिकली देखने से ये लगता है कि मैक्सिमम कैंडिडेट के पास यही सर्टिफिकेट है, तो क्या पता कि यही सर्टिफिकेट को जो है लास्ट तक मान्यता दे दे, एक्सेप्टेंस दे दे एंड एक्सेप्ट कर ले। तो at present honestly I am not sure ये एक्सेप्ट होगा कि नहीं होगा, बट जिस तरीके से देख रहा हूँ अभी सिचुएशन बना हुआ कि मैक्सिमम कैंडिडेट्स के पास ये सर्टिफिकेट है, तो I think it might be accepted, but कोई अभी तक श्योर रिप्लाई जो है डिपार्टमेंट की तरफ से नहीं मिला है। So friends, that was all for today's video and thank you for watching till the end. आपका अगर कुछ एडिशनल डाउट्स है तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप ड्रॉप कीजिए, मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा। एंड जितना ज़्यादा कमेंट आएगा मैं उतना ही क्यू एंड ए वीडियोस बनाते रहूँगा, आप लोग का डाउट्स मैं सॉल्व करते रहूँगा। एंड इसके बाद भी जो है दो तीन दिन में और एक वीडियो आने वाला है क्यू एंड ए, जिसमें मैं फिर से और नए छः क्वेश्चन डिस्कस करूँगा, जिसमें जो है आप लोग को और ज़्यादा डाउट्स क्लियर हो जाएगा। तो अभी मैं बता दूं, प्रिपरेशन जब आप कर रहे हैं पर्सनल इंटरव्यू के लिए, उसके ऊपर जो है मेरा बहुत सारे वीडियोस पहले से बना हुआ है। एंड एक कॉमन वीडियो है top ten tips and tricks for personal interview, उसका दो पार्ट है। तो पार्ट वन का लिंक अभी आई बटन में आ रहा होगा and top ten tips for personal interview का पार्ट टू का लिंक का भी आई बटन में आ रहा होगा। तो इस वीडियो में मैं जो है discipline, body language, dress code सब कुछ डिस्कस किया हूँ। तो अगर अभी तक ये वीडियो को चेकआउट नहीं किए हैं तो जो है लिंक पे क्लिक करके चेकआउट कीजिए एंड डिस्क्रिप्शन में भी जो है इसका लिंक आपको मिल जाएगा। इंटरव्यूज़ के ऊपर जितना भी मेरा वीडियोस बना हुआ है उसको देखिए, उसका लाभ उठाइए एंड जो है फुल्ली प्रिपेयर्ड होकर जाइए for your personal interview. And WBSEDCL का मेरा अलग सा प्लेलिस्ट भी है, उसमें WBSEDCL related varieties of videos है, उसको भी आप चेकआउट कर सकते हैं।
तो see you guys soon in my next video. And ये वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगा तो लाइक बटन को हिट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। And if you guys are new to my YouTube channel, don't forget to hit the subscribe button below and press the notification icon beside it. तो अपना ख्याल रखिएगा, स्टे सेफ, स्टे हेल्दी, जय हिंद।